हमेरपुर के राधा कृष्ण मंदिर कराडा में चल रही भागवत कथा में सैंक्डों भक्तों की भीड रोजाना उमड रही है मंदिर में कथा के दोरान महाराज रामदास जी ने महाभारत काल के दोरान खटी बातों का विस्तार रूप से बरण किया मंदिर में 29 मार्श तक भागवत कथा का आयुजन किया जा रहा है कथा के अंत में रोजाना विशाल लंगर में भी लोग पर साथ क्रहन कर रहे हैं भागवत कथा में भगवान शिरी कृष्ण के लीला पर भी विस्तार रूप से बरण किया गया उन्होंने कहा कि भागवत कथा में प्रवच्चन मात्र सुनने से कस्च दूर होते हैं और हर मनुश्य को कथा अवश्य सुननी चाहिए मंदिर में भागवत कथा किसमापन अपसर पर आर्ति का आयुजन किया गया और उसके बाद भगवान को भोग लगा कर लोगों में परशाद बंटा गया इस अपसर पर रादा कृष्चन मंदिर कराड़ा के पुजारी बंसी धर महराज के अलावा आसपास के गाउं के लोग भी मुझूद रहे अपसर पर लोगों की कखा चर्चा का प्रोड़न लिए ऐसा विचार कर रहे तोसी समय सरसुती नगी के किनारे यास थी के आस्रम में नारथी आए नारथी आए जासी नहीं की पूजा की और बैठाया नारथी ने कहा है कि आप ठीक तो हो पुशन कुंगन तो है बुले हाम किये प्रिए आप को शांती कियों नहीं हाट ही कि के दिल मुराथ इसका कार्म हमें नहीं बता रहा है कि आपके तो नहीं को मुझे दुख क्यों है क्योंकि लोग क्यों लोग का रोग का लिए फूर्टेश्व से कैट है रोगी तो कि वो लोग का इंदा कामने हुए इसके कहते हैं हम को दुपतों हैं लेकिन हमारे इंदर क्या भूल कमी है क्या भीमार यह यह नहीं पफाल लग रहे हैं आप प्रमा के पुत्र हमें पिकार दर्शी है आप पता है